अक्सर हमने देखा है कि डिवोर्स के मामलों में ज़्यादातर टाइम पत्नियों के साथ ज्यादती होती है, उनसे डॉरी मांगी जाती है, उनके साथ मारपीट की जाती है, उनके साथ चीटिंग होती है। लेकिन हरियाणा और पंजाब हाईकोर्ट में रिसेंटली जो डिवोर्स का मामला आया उसने हर किसी को चौंका दिया। यहाँ पर एक पति था जिसने अपनी पत्नी के क्रुएल्टी के खिलाफ कोर्ट में डिवोर्स की अर्जी दी। पति ने पत्नी की आदतों के बारे में बात की और कहा कि ना सिर्फ पत्नी पति को इंसल्ट करती है बल्कि कुछ ऐसी चीजें डिमांड करती है जो अगर पति ना दे पाए तो उसे पत्नी नीचा दिखाती है। पति ने कोर्ट को बताया कि उसकी पत्नी को कई तरह के एडिक्शंस है, जिसमें से एक एडिक्शन है गेम्स खेलना मोबाइल पर और दूसरा एडिक्शन है पॉर्न वीडियोस देखना। इतना ही नहीं, पत्नी पति को फोर्स करती थी कि जब भी हम सेक्स करें तुम उसका वीडियो रिकॉर्ड करो और उसके बाद पत्नी उन वीडियोस को देखकर एंजॉय किया करती थी। पति ने यह भी बताया कोर्ट को कि पत्नी का कहना है कि एक अच्छा सेक्स 15 मिनट तक होता है और एक रात में 3 बार इस तरह का सेक्स होना चाहिए। पति जब पत्नी की ये इच्छाएं पूरी नहीं कर पाता था तो पत्नी उसे ये कहकर टॉर्चर करती थी कि तुम मेरे लिए फिजिकली फिट नहीं हो, मैं तुम्हें छोड़कर किसी और से शादी कर लूंगी। हद तो तब हो गई जब पत्नी ने लड़के की माँ को ये कह दिया कि तुमने बेटा नहीं बल्कि एक ट्रांसजेंडर पैदा किया है। लड़के की माँ ने भी कोर्ट में ये बात कही, जिसके बाद कोर्ट ने इसे क्रुएल्टी माना है और क्रुएल्टी के बेसिस पर ही कोर्ट ने डिवोर्स ग्रांट किया है। इस केस से एक नई दिशा मिली है कि हमेशा शादी में ज्यादती लड़कियों के साथ ही नहीं होती है, लड़कों के साथ भी होती है। और क्योंकि पत्नी पति को ट्रांसजेंडर कहकर बुलाती थी, माँ को तक इस बात के ताने देती थी कि तुमने बेटा नहीं ट्रांसजेंडर पैदा किया है, इस बेसिस पर कोर्ट ने इस कपल को डिवोर्स ग्रांट किया।